नमस्कार आपके साथ मैं हूँ सबीना तामंग देशमुक आप देख रहे हैं देश के नंबर वन हिंदी न्यूस चानल का नंबर वन शो कच्चा चिठा कच्चिठा की शुरु kes गाजा के उस गदर से जहान हमास ने लड़ाकों ने इस्रेली सेना पर डबल हमले शुरू कर दिये दावा तो यहां तक किया जा रहा है कि अगर इसी तरह हमास हमले करता रहा है तो ये महायुध कई महीनों तक चलेगा कहा तो यहां तक भी जा रहा है कि अब हमास इसरेल के खिलाफ खुफिया युद कर रहा है डवल धमाका डवल हमला हमास का खुफिया युद हमास के 45,000 रड़ाकों में से कितने सुरंग के अंदर और कितने जमीन के उपर से इसरेली सेना पर हमला कर रही है इसे लेकर ना तो अभी तक मुसाद कोई खुलासा कर पाया है और ना ही अमेरिका की खुफिया एजेंसी को कोई भनक लग पाई है लेकिन मिडिलिस्ट की मिडिया से जुड़े जानकारों के मुताबिक हमास इसराइली सेना पर वैसे रहुषन हमले नहीं कर रहा है जिसे उसे करने चाहिए थे कुछ खबरों में दावा किया गया है कि भले ही इसराइली सेना दावा करें कि वो गाजा सीटी के बीचों बीच पहुँच चुकी है लेकिन हाखियकत में इस दावे पर पश्वी मिडिया के वार एक्सपर्स अब सवाल उठाने लगे हैं इसराइल के चौटी से जादा सैनिक जमीनी हमले के दौरान मारे जा चुके ही हम आपको पश्वी मिडिया के दावों के हवाले से बताने जा रहे हैं कि इसराइल सेना पर डवल धमाके के साथ डवल हमले की तैयारी हमास ने हिजबुला से मिलकर कर ली है इसराइल की वर्दी में हमास के लड़ाके लगता है इस बार इसराइली सेना, इसराइली खुफिया एजेंसी, मुसाद और बीना श्रेत, हमास की ताकत और वार प्लेन को समझने में बूरी तरह से फेल हुए हैं 27 अक्टूबर से शुरू हुए दूसरे चरण के इसराइली हमले में दावा किया जा रहा था कि इसराइली सेना एक हफ़ते के अंदर उतरी गासा से हमास के लड़ाकों का सफाया कर देगी लेकिन अभी तक इसराइली सेना सिर्फ चार सो के खरीब सुरंगों को तबाह कर पाई है इदर हमास ने फिर दावा किया है कि उसके लड़ाके इसराइली सेना को उतरी गासा में हरा देंगी अखिर हमास इतने बड़े दावे कैसे कर रहा है कुछ ख़बरों में यहाँ तक दावा किया गया है कि हमास के लड़ाके इसराइली सेना के वर्दी पहन कर हमले कर रहे हैं हमास सेना के शाखा अलकासम ब्रिगेड ने एक वीडियो चारी किया है जिसमें दिखाया गया है कि उतरी गासा में इसराइली सेना उनके टैंक उनके बखतरबंद लड़ाको वाहनों यहां तक कि बुल्डोजर पर भी हमास लड़ाके बेहत बेरहम और घा तक हमले कर रहे हैं जरा आप हमास के तरफ से जारी किये गए इस 2 मिनट 44 सेकंड के वीडियो की एक तस्वीर को देखिए जिसमें 50 फिस्दी तक तबाह हो चुके गासा में हमास के लड़ाके चारों तरफ से हमले कर रहे हैं डवल धमाका डवल हमला हमास का खुफिया युद्ध हमास किया कसम ब्रिगेट के लड़ाके आर पीजी थर्मोबेरिक ग्रिनेड रॉकेट से इसराइली सेडा पर बेहद पास से हमले कर रहे हैं इसराइली टैंकों पर महज 100 से 150 मीटर दूरी से एंटी टैंक मिसाइले और रॉकेट से हमले हो रहे हैं हैरानी की बात तो ये है कि हमास की अलकासम ब्रिगेट अमेरिकी और रूसी हत्यारों से इसराइली सेडा पर हमला कर रही है हमास के पास जो घातक राइफले हैं उन्हें देख कर ही लग जाता है कि या तो अमेरिकी है या फिर रूसी इस वीडियो में दिखाया गया है कि हमास के लड़ा के अचानक तवाही मारतों से बाहर निकल कर आर पीजी फायर कर रहे हैं या फिर टैंकों पर सीरे रौकेटों से हमले कर रहे हैं जबके जमीन पर इसराइली सेना का एक भी पैदत सैनिक नहीं दिख रहा है इस्राइली सेना पुरी तरह से या टैंक के अंदर है या फिर किसी वक्तरबंद वाहन के अंदर से हमास के लडाकों से जंग कर रही है हमास के इस खफिया युद्धने इस्राइली सेना के पसी ने चुटा दिये हैं खुद इस्राइल के रख्षा मंत्री तकमाने को मजबूर है क्यों है बहदकूर और श्राइती लड़कों से जंग कर निपर रही है अज़ा है बसीस अटरॉर हगदोल बियुतर से बना ऐदम ऐपाम कोल अईर जो ही बसीस टरॉर एगद गदोल मतחת לקרקע कילומטרים של मינרות हम מתחברות אל בתי חולים, אל בתי ספר, הם מחוברות ביניהם יש בתוכם חדרי קשר, מחסני תחמושת, מקומות לינה והכל על מנת לשמש בסיס של טרור שממנו ניתן לפגוע इसराइल के लिए विनाशक हजबुला का हमला लेकिन वही दूसरी तरफ हेजबुला के चीफ हसन नसरल्ला ने दावा किया है कि इसराइली सेना के लिए गाजा युद विनाशकारी साबित होने जा रहा है हेजबुला के 60ck000 से ज्यादा लड़के हमास के 40,000 लड़ाकों के साथ इसराइली सेना पर दूसरे राउंड का विनाशकारी हमला करने जा रही है पश्रुमी मिडिया ने भी माना है कि हिजबुल्ला की रॉकेट और मिसाईल ताकत इसराइल के लिए विनाशकारी साबित होगी हलाकि इसराइली सेना पूरे जोश के साथ दावा कर रही है कि उसने उतरी घासा में 10 घंटे की भिशन जंग में पिछले 24 घंटे के अंदर हमास के बहुत बड़े गढ़ पर खबजा कर लिया है इसराइल की आईडियेफ ने दावा किया है की महज 10 घंटे की लड़ाई के बाद हमास का प्रमुक गढ़ पर खबजा कर लिया गया है इसराइली सेना का कहना है कि 10 घंटे की भिशन जंग में हमास के धरजनों लड़ा के मारे गए है आईडियेफ की मुख पैदल सेना इकायों में से एक नाहल ब्रिगेट के सैनिकों ने उतरी गासा के पश्रुम में जवालिया पर भिशन हमला किया है जवालिया में आउटपूस्ट 17 पर आईडियेफ ने हमास लड़ा को कुमार कर खबजा कर लिया है आईडियेफ ने खुलासा किया है कि हमास के लड़ा के जमीन के उपर और भूमीगत मार्क से हमले कर रहे हैं आईडियेफ के खुफिया जानकारी के आधार पर एक आईडियेफ फाइटर जेट ने सेंट्रल कैंप ब्रिगेड में हमास के एंटी टेंक मिसाइल यूनिट के प्रमुक इबराहिम अबु मगसीब को मार डाला है आईडियेफ के मताबिक अबु मगसीब के मारे जाने से पहले इस्राइली सेना और आईडियेफ सेनिकों पर कई एंटी टेंक मिसाइल से हमले करने जा रहा था इससे पहले हमास के एंटी टेंक मिसाइल के कमांडर मुहम्मद असर को IDF ने मार ढाला था IDF ने कई तस्वीरे जारी की हैं जिसमें दावा किया गया है कि नौर्थ गासा में हमले बेहत तीज कर दिये गये हैं इसराइली सेना ने ये भी दावा किया है कि हमास के खरीब साट कमांडरों को अब तक मार दिया गया है रोइटर्स के मताबिक इसराइली सेना ने गाजा में हमास के चिफाया सिन्वार को उसके बंकर में अलग ठलग कर दिया है वो बंकर के बाहर के दुनिया से पूरी तरह से कट चुका है इसराइल के युद कैबिनेट के मंतरी रोइन डर्मर ने दावा किया है कि 30 दिन से जादा की जंग में 3 से 4 हजार से जादा हमास लड़ा के मारी जा चुके है उत्री गाजा का 50 फिसनी इलागा पूरी तरह से तबाह चुका है से फिलिस्तेनी हो रहमास समर ठूका बीच जारा मचा हुआ है खुग ओासिव, वे उना तजिव, उना उना तुका लगा से भी कुला अखला तुका है तालिव, उना अल्मदाड़ जिव, उना अल्मदाला उना बार्णा कर्णा है झाल झाल